दोस्तों, फसलों की जड़ों में बहुत तरीके के कीटों का प्रकोप होता है, जैसे कि दीमक है, व्हाइट ग्रब है या और भी बहुत सारे इंसेक्ट का प्रकोप होता है। उसके साथ ही क्रॉप जब छोटी होती है, स्टेम बोरर वगैरह की समस्या आती है, लीफ माइनर की समस्या आती है, तो इन सबको कंट्रोल करने के लिए छोटी क्रॉप में तो सभी प्रकार के कीटों को कंट्रोल करने के लिए किसान सबसे ज़्यादा कीटनाशक की ड्रेन्चिंग करते हैं या फिर ड्रिप से चलाते हैं। तो आज की वीडियो में इसी टॉपिक पे डिटेल से डिस्कस करूंगी, ऐसे बेस्ट कौन-कौन से कीटनाशक हैं जो सस्ते भी हैं, आसानी से मार्केट में आपको अवेलेबल भी हो जाएंगे और रिजल्ट भी बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। व्हाइट ग्रब है, मिलीबग है, स्टेम बोरर है और भी सभी प्रकार के, छोटी क्रॉप है तो सभी प्रकार के कीटों को ये कंट्रोल कर लेते हैं। बड़ी क्रॉप है तो जैसे व्हाइट ग्रब वगैरह की समस्या आ रही है, दीमक की समस्या आ रही है, तो उनके लिए बेस्ट कीटनाशक कौन से हैं और कौन से कीटनाशक ऐसे हैं जिनके इस्तेमाल आपको फसल में ड्रेन्चिंग के थ्रू या फिर ड्रिप के थ्रू इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर ओवर हो जाती है तो क्रॉप में साइड इफेक्ट भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं। तो संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता सिंह, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इसी तरीके की नॉलेजफुल जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों, फसलों की जड़ों में किसी भी प्रकार की फसल है या पौधा है, जड़ों में अगर इंसेक्ट कीटों का प्रकोप है तो सबसे सस्ता, आसानी से अवेलेबल होने वाला सबसे बेस्ट कीटनाशक है रीजेंट। किसी भी फसल में किसी भी अवस्था में बेझिझक आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। रीजेंट जो कि लिक्विड फॉर्म वाला आपको यूज करना है, आप इसकी ड्रेन्चिंग भी कर सकते हैं या ड्रिप से भी चला सकते हैं। इसमें fipronil पाँच परसेंट एस सी फॉर्म में आता है, एस यानी सस्पेंशन कंसंट्रेट, सफ़ेद लिक्विड ये गाढ़ा सा होता है दोस्तों, तो बेझिझक आप किसी भी फसल में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये इस टाइप का आता है, ये देखिए। और सेकंड कीटनाशक है दोस्तों, आप ड्रिप के थ्रू या फिर ड्रेन्चिंग करना चाह रहे हैं तो बायर का ही आता है Confidor. ये भी बहुत ही सस्ता, आसानी से मिलने वाला कीटनाशक है जिसमें Imidacloprid 17.8% SL फॉर्म में आता है, लिक्विड फॉर्म में आता है। और इनके साथ में आप कोई भी फंगिसाइड, जैसे शुरुआती अगर क्रॉप छोटी है उसमें रेडोमिल गोल्ड वगैरह आप फंगिसाइड यूज करना चाह रहे हैं, अक्सर किसान उसकी ड्रेन्चिंग करते हैं, तो इस तरीके के फंगिसाइड भी आप ड्रिप के इनके साथ में चला सकते हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। अगर दोस्तों क्रॉप बड़ी है, व्हाइट ग्रब की समस्या जैसे गोभी में बहुत ज़्यादा आती है, व्हाइट ग्रब वगैरह की समस्या, रूट में इंसेक्ट का प्रकोप बहुत ज़्यादा है, दीमक की समस्या है, या गन्ने में व्हाइट ग्रब की समस्या बहुत ज़्यादा आती है, स्टेम बोरर की भी समस्या आती है, तो ऐसी सिचुएशन के लिए सबसे बेस्ट कीटनाशक होता है Lesenta. ये भी बायर का ही आता है।
fipronil 40 परसेंट और Imidacloprid भी 40 परसेंट आता है। ये इफेक्टिव इसलिए है दोस्तों, इसमें fipronil भी है और Imidacloprid भी है, यानी कि कॉन्टैक्ट भी और सिस्टमिक भी कीटनाशक है। तो ये डबल इसका मोड ऑफ एक्शन हो गया, तो डबल तरीके से ये कीटों से फसलों को लंबे समय तक बचाता है। Lesenta की जगह आप पुलिस insecticide भी यूज कर सकते हैं, जो कि घरडा कंपनी का आता है, उसमें भी सेम टेक्निकल कंटेंट आता है। तो इन दोनों में से आपको जो भी मिल जाए, व्हाइट ग्रब की समस्या स्पेशली बहुत ज़्यादा है तो आप इसको यूज कीजिए, इफेक्टिव है, बहुत इफेक्टिव है ये और लंबे समय तक इसका रिजल्ट देखने को मिलता है। और फोर्थ नंबर पे बहुत ही इफेक्टिव कीटनाशक है दोस्तों सिजेंटा का Actara कीटनाशक, जिसमें कि Thiamethoxam 25 परसेंट आता है। तो आप Actara की भी ड्रेन्चिंग कर सकते हैं अपनी फसलों की शुरुआती स्टेज में भी, और अगर क्रॉप बड़ी है तब भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ड्रेन्चिंग से भी कर सकते हैं, ड्रिप से भी चला सकते हैं और स्प्रे भी कर सकते हैं। ये बहुत ही इफेक्टिव कीटनाशक है। तो इस तरीके से दोस्तों ये बहुत सारे कीटनाशक है जिसमें Thiamethoxam है या फिर Imidacloprid है, fipronil है, ऐसे कीटनाशकों के आप बेझिझक ड्रेन्चिंग कर सकते हैं या ड्रिप से भी चला सकते हैं, स्प्रे भी कर सकते हैं। इनका रिजल्ट बहुत अच्छा देखने को मिलता है। दोस्तों बायर का ही Admire कीटनाशक भी आता है जिसमें Imidacloprid 70 परसेंट आता है, लेकिन ये बहुत ही कॉस्टली कीटनाशक है। तो Admire की जगह आप Imidacloprid वाले दूसरे कीटनाशक जैसे कि Confidor है या Lesenta में भी 40 परसेंट आ गया, तो इस तरीके के कीटनाशक आप यूज कर सकते हैं। Admire थोड़ा सा महंगा कीटनाशक है, रिजल्ट बहुत अच्छे हैं क्योंकि 70 परसेंट है, लेकिन आप उसकी जगह सस्ते कीटनाशक भी यूज करके अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं। और लास्ट में दोस्तों अगर क्रॉप छोटी है, सब्जी वर्गीय फसल है, तो उसमें हैवी कीटनाशक यूज नहीं कर सकते, तो बायर के रीजेंट के साथ में रीजेंट जो लिक्विड फॉर्म में है 5 परसेंट एस फॉर्म में आता है, इसके साथ में आप बायर का ही डेल्टा मेथ्रिन यूज कर सकते हैं। डेसिस नाम से कीटनाशक आता है, डेल्टा मेथ्रिन 2.8 परसेंट आता है, तो इन दोनों को मिला करके भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है।
दोस्तों विशेष सावधानी के तौर पे सब्जी वर्गीय जो भी फसलें हैं, मिर्च, टमाटर, तरबूज, खरबूज है या बेल वर्गीय जो भी खीरा वगैरह है, जो भी फसलें हैं, सभी फसलों में क्लोरफायरिफॉस और साइपरमेथ्रिन का जो कॉम्बिनेशन आता है, इस कीटनाशक का आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ना ही ड्रिप से आपको चलाना है, ना ही ड्रेंचिंग करनी है, क्योंकि ड्रिप जहाँ से शुरुआत होगी वहाँ पे अगर इसकी डोज ज़्यादा चली गई, पानी के साथ में आप चलाएंगे, पानी ज़्यादा चला गया तो कंप्लीट क्रॉप को, उन प्लांट्स को जला देता है, तो ये इसका साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है।
दोस्तों, आपकी क्रॉप में किस टाइप के कीटों का प्रकोप होता है या किस टाइप के रोगों का प्रकोप ज़्यादा होता है, comment करके आप ज़रूर बताइए। और इस चैनल के 100 के सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाले हैं तो आप फटाफट ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर कीजिए ताकि जल्दी से 100 के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाए। जानकारी अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। धन्यवाद।